नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो में आज हम इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित संपादकीय जिसका शीर्षक है द थर्ड पैकेज पर चर्चा करेंगे। यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय भारतीय अर्थव्यवस्था तथा योजना, संसाधनों को जुटाने, प्रगति, विकास तथा रोजगार से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है आत्मनिर्भर भारत 3.0 पैकेज। यहां पर 3.0 पैकेज यह इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इससे पूर्व आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम के अंतर्गत केंद्र की सरकार दो घोषणाओं को या दो पैकेजों की घोषणा कर चुकी है। और यह जो आत्मनिर्भर भारत 3.0 पैकेज है, यह पैकेज है 2.65 लाख करोड़ रुपए का और इसके अंतर्गत 12 घोषणाएं की गई हैं, जिसके उद्देश्य देखिए क्या है। उद्देश्य है कि शहरी क्षेत्र में रोजगार के अवसरों का सृजन करना और रोजगार की औपचारिक प्रकृति को प्रोत्साहन देना। उसके अलावा ग्रामीण क्षेत्र में भी रोजगार के अवसरों का विस्तार करना। आगे अर्थव्यवस्था में मौजूद जो दबावग्रस्त क्षेत्र हैं उसमें क्रेडिट प्रवाह में सरलता हो उसकी व्यवस्था करना। फिर आगे घरेलू विनिर्माण उद्योग को मजबूती प्रदान करना और उससे संबंधित प्रोत्साहनों का विस्तार करना। उसके बाद रियल सेक्टर क्षेत्र को भी प्रोत्साहित करना। अब हम इन 12 घोषणाओं को एक एक कर देखते हैं। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना। जी, 12 घोषणाओं में से यह पहली घोषणा है। कौन सी? आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना। और इसकी शुरुआत मानी जा रही है कब से? 1 अक्टूबर 2020 से। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है ज्यादा से ज्यादा कर्मचारियों को ईपीएफओ से जोड़ना, मतलब एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन जोड़ना। देखिए, हमें यह पता है कि रोजगार के औपचारिकरण का अर्थ है कि रोजगार में जो शामिल लोग हैं उन लोगों से संबंधित आंकड़े सरकार के पास उपलब्ध हों। अब ये आंकड़े किस प्रकार से सरकार के पास उपलब्ध हो सकते हैं? वह तब हो सकते हैं जबकि कार्यरत लोग भविष्य निधि में अपना योगदान दें, क्योंकि जब ये भविष्य निधि में अपना योगदान देते हैं तो फिर इनसे संबंधित आंकड़े कहां रहते हैं? एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन में होता है। अब इसके अंतर्गत हमें यह पता है कि जो प्रोविडेंट फंड या भविष्य निधि होता है उसमें दोनों, मतलब कि कर्मचारी और नियोक्ता, इन दोनों के द्वारा जो कर्मचारी की बेसिक आय होती है उसका एक निश्चित प्रतिशत योगदान किया जाता है। यहां तक हम जान चुके हैं। तो अब हमने यहां पर क्या देखा कि योगदान कर्मचारी के द्वारा भी किया जाता है, योगदान नियोक्ता के द्वारा भी किया जाता है। योगदान का आधार क्या होता है कि जो कर्मचारी की बेसिक आय होती है उसका एक निश्चित प्रतिशत। तो अब देखिए कि आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के अंतर्गत कर्मचारी जिनका वेतन पंद्रह हजार रुपए तक है, उनका जो प्रोविडेंट फंड खाता है या अकाउंट है, उसमें जो कर्मचारी अपने बेसिक वेतन का बारह प्रतिशत योगदान करता है, अब यह योगदान किसके द्वारा किया जाएगा? सरकार के द्वारा। इसमें लाभान्वित कौन होंगे जरा ये देखिए। लाभान्वित वह कर्मचारी होंगे जिनकी नौकरी कोरोना अवधि के दौरान समाप्त हो गई और वह एक अक्टूबर से फिर नौकरी में वापस आ गए। केंद्र सरकार दो वर्ष तक यह बारह प्रतिशत जो योगदान है वह करती रहेगी। उसके अलावा देखिए कंपनी के स्तर पर देखिए क्या प्रावधान है। कंपनी के स्तर पर यह प्रावधान है कि वैसी कंपनियां जिनके पास हजार कर्मचारी कार्यरत हैं, तो कंपनी जो कर्मचारी के बेसिक आय का बारह प्रतिशत ईपीएफ में योगदान देती है, अब यह योगदान सरकार के द्वारा किया जाएगा। उसके अलावा कि वैसी कंपनियां जिनके पास हजार से ज्यादा कर्मचारी हैं, तो वहां पर यह प्रावधान किया गया है कि केवल कर्मचारी के द्वारा जो उनकी अपनी बेसिक आय का बारह प्रतिशत योगदान किया जाता है, तो ईपीएफ में उस बारह प्रतिशत जो योगदान है वह किसके द्वारा किया जाएगा? सरकार के द्वारा। तो इस प्रकार हमने पहली घोषणा को देख लिया। अब हम बढ़ते हैं दूसरी घोषणा की ओर। और यह दूसरी घोषणा किससे संबंधित है? यह संबंधित है emergency credit line guarantee scheme. अब आत्मनिर्भर भारत 3.0 पैकेज के अंतर्गत इस योजना का विस्तार कर दिया गया है इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस तक, क्योंकि यह योजना पहले से चली आ रही थी। इसका उद्देश्य है कोविड नाइनटीन महामारी के इस दौर में माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस को आसानी से क्रेडिट मिले तो यह सुविधा उनको प्रदान करना। अब इसके अंतर्गत देखिए क्या व्यवस्था है। व्यवस्था यहां पर यह है कि इसके अंतर्गत 100% क्रेडिट गारंटी को कवर किया जाता है। किसके द्वारा? National credit guarantee trustee company के द्वारा। और इसमें क्रेडिट सीमा कितनी है? इसके अंतर्गत क्रेडिट सीमा यह है कि मान लीजिए अगर कोई माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस 100 रुपए ऋण लेती है तो फिर इस 100 रुपए के 20% मतलब कि 20 रुपए तक की ऋण की प्राप्ति होगी। किसके अंतर्गत? Emergency credit line guarantee scheme. और यह जो 20% का ऋण प्राप्त किया गया है माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस के द्वारा किसी बैंक से, तो मान ले अगर ऐसी स्थिति हो कि कोई माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस इस 20 रुपए ऋण को चुका पाने में असमर्थ हो, तो फिर इस बैंक को यह जो 20 रुपया है जिसे कि माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस ने प्राप्त किया है, उसे प्राप्त हो जाएगा किसी से? National credit guarantee trust company के द्वारा। देखते हैं तीसरी घोषणा क्या है। तीसरी घोषणा है पीएम आवास योजना शहरी। अब इसमें क्या है? इसके अंतर्गत इस वित्त वर्ष में मतलब 2020-21 में 18,000 करोड़ रुपए का फंड इसमें दिया जाएगा। इसका लाभ क्या होगा? इसका लाभ यह होगा कि 12 लाख नए घर का निर्माण होगा, फिर 18 लाख जो अधूरे घर हैं उनका भी निर्माण कार्य पूरा होगा, और इन सारी प्रक्रिया में क्या होगा कि 78 लाख रोजगार उपलब्ध होंगे। चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे। यह है कि निर्माण और बुनियादी ढांचा क्षेत्र, मतलब कंस्ट्रक्शन की बात हो रही है और इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो रही है। अब देखिए इसमें क्या व्यवस्था की गई है। इसमें यह व्यवस्था है कि निर्माण और बुनियादी ढांचा क्षेत्र से संबंधित जो कंपनियां हैं, अगर ये कंपनियां किसी कॉन्ट्रैक्ट को हासिल करती हैं तो कॉन्ट्रैक्ट को हासिल करने के बाद जो परफॉर्मेंस सिक्योरिटी जमा करनी पड़ती है, तो जिसका प्रतिशत पहले कितना था, 5 से 10%, उसे कम कर दिया गया है, कितना, 3%। तो इससे क्या लाभ होगा? इससे लाभ यह होगा कि निर्माण और बुनियादी ढांचा क्षेत्र से संबंधित कंपनियों के पास पहले की तुलना में ज्यादा पूंजी की उपलब्धता होगी। इसका मतलब यहां पर यह है कि वह ज्यादा निवेश करेंगे। हां, यहां पर यह बात है कि इसका लाभ उन्हीं कंपनियों को मिलेगा या उन्हीं कंपनियों के प्रोजेक्ट को मिलेगा जिस पर किसी प्रकार का कोई केस नहीं है। और यह योजना कब तक है? 31 दिसंबर 2021 तक है। अब हम यह देखते हैं कि यह परफॉर्मेंस सिक्योरिटी क्या होती है। देखिए, परफॉर्मेंस सिक्योरिटी होती है कि जो कुल कॉन्ट्रैक्ट का मूल्य होता है उसका एक निश्चित प्रतिशत रकम जो कि बैंक में जमा करना पड़ता है, उसे हम कहते हैं परफॉर्मेंस सिक्योरिटी। बढ़ते हैं पांचवी घोषणा की ओर। पांचवी घोषणा किससे संबंधित है? यह संबंधित है रिटेल सेक्टर से। देखिए, इसके अंतर्गत क्या व्यवस्था की गई है कि घर के समझौते मूल्य और जो सर्कल रेट होता है इसके बीच का जो अंतर, जो पहले 10% था उसको बढ़ाकर कितना कर दिया गया है, 20%। तो अब इससे क्या होगा? तो देखिए, एक तो लाभ इससे यह होगा कि जो घर विक्रेता है उसके लिए मकान सस्ते हो जाएंगे, और अगर मकान सस्ते हो जाते हैं फिर डेवलपर्स के लिए यह अच्छा होगा कि उनके लिए घरों की मांग बढ़ जाएगी।
और यह जो योजना है, यह योजना किस पर लागू होगी? तो दो करोड़ रुपए तक के घर पर ही यह योजना लागू होगी। अब यह जो हमने देखा कि दस प्रतिशत से बढ़ाकर बीस प्रतिशत कर दिया गया है, यह क्या है? तो जरा देखिए कि मान लीजिए कि किसी शहर में किसी घर की मार्केट वैल्यू एक करोड़ रुपए है। इसे अभी तक बिल्डर कम से कम नब्बे लाख रुपए पर बेच सकता था, अगर यह दस प्रतिशत होता तो। उससे अगर नीचे बेचता, मतलब नब्बे लाख रुपए से अगर नीचे बेचता, तो उसे सरकारी विभाग को जवाब देना होता था, मार्केट वैल्यू पर इतने कम दाम पर आखिर उसने क्यों बेचा। लेकिन अब क्या होगा, अब यही प्रॉपर्टी नब्बे के बजाय अस्सी लाख रुपए में बेची जा सकती है। चलिए छठी घोषणा देखते हैं वह क्या है। छठी घोषणा है उर्वरक से संबंधित। इसमें क्या है कि इसमें सब्सिडी के अंतर्गत पैंसठ हजार करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई है। अब इसका क्या लाभ होगा? इसका लाभ यह होगा कि कृषकों को कम दाम पर उर्वरक की प्राप्ति होगी, तो फायदा यहां पर यह होगा कि कृषि लागत में कमी आएगी और इसका परिणाम यह होगा कि कृषकों के लाभ में वृद्धि होगी। वहीं सरकार के नजरिए से क्या फायदा है? तो फसल उत्पादन में वृद्धि होगी। फसल उत्पादन में अगर वृद्धि होती है तो फिर ग्रामीण अर्थव्यवस्था में तेजी देखी जाएगी। बढ़ते हैं सातवीं घोषणा की ओर। सातवीं घोषणा कौन सी है? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार अभियान। यह जो अभियान है इसकी घोषणा कोविड महामारी के उस दौर में हुई थी जब लॉकडाउन की घोषणा की गई थी, और यह जो अभियान है इसकी घोषणा की गई थी प्रवासी मजदूरों के लिए। और छह राज्यों बिहार, यूपी, मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड और ओडिशा में इसकी शुरुआत की गई थी। तो इसी अभियान के अंतर्गत दस हजार करोड़ रुपए की अतिरिक्त व्यवस्था की गई है और इसका इस्तेमाल किसमें किया जाएगा? मनरेगा और ग्राम सड़क योजना में। और फिर इसका लाभ किसको मिलेगा? ग्रामीण अर्थव्यवस्था को। मतलब यहां भी क्या होगा कि रोजगार का सृजन होगा। अब हम बात करते हैं आठवीं घोषणा की। वह क्या है? वह national investment and infrastructure fund. अब ये एनआईआईएफ के ऋण प्लेटफॉर्म पर छह हजार करोड़ रुपए का इक्विटी निवेश किया जाएगा सरकार के द्वारा। अब ये इक्विटी निवेश या इक्विटी इन्फ्यूजन आखिर ये क्या होता है? तो देखिए, निवेशकों द्वारा एक ऐसा निवेश जो स्वामित्व प्राप्त करने के रूप में किया जाता है, मतलब एक कंपनी के शेयर में निवेश के द्वारा। तो अब यहां जो छह हजार करोड़ रुपए की बात की गई है, तो हमें यह पता है कि एनआईआईएफ में सरकार की हिस्सेदारी कितनी है? 49%। तो मतलब यहां पर है कि सरकार अपनी हिस्सेदारी को यहां पर क्या करेगी? कम करेगी। और हिस्सेदारी कम करने से सरकार को जो राशि की प्राप्ति होगी वह कहां जाएगा? वह जाएगा एनआईआईएफ के प्लेटफॉर्म पर।
उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है कि जो अवसंरचना प्रोजेक्ट है उसके लिए फंड की व्यवस्था करना। अब हम बात करते हैं निर्यात वृद्धि की, मतलब नौवीं घोषणा की। क्या कह रही है नौवीं घोषणा? यह कि केंद्र सरकार निर्यात में वृद्धि के लिए तीन हजार करोड़ रुपए के लाइन ऑफ क्रेडिट की व्यवस्था करेगी। अब फिर देखिए कि लाइन ऑफ क्रेडिट क्या होता है। देखिए, बैंक या अन्य वित्तीय संस्थान द्वारा यह सुविधा दी जाती है, गवर्नमेंट को भी दी जाती है या कंपनी को दी जाती है या दोनों को दी जा सकती है। अब इसके अंतर्गत यह होता है कि सरकार या कंपनी एक निश्चित सीमा तक फंड का प्रयोग कर सकते हैं। और यहां पर यह उल्लेखनीय है या ध्यान देने योग्य बात है कि जो राशि की व्यवस्था की जाती है तो उस पर ब्याज तब देना पड़ता है जब उस राशि या उस फंड का उपयोग किया जाता है। बढ़ते हैं दसवीं घोषणा की ओर। जो दसवीं घोषणा है वह कोविड वैक्सीन से संबंधित है। तो इसके अंतर्गत कोविड सुरक्षा मिशन के लिए डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी को 900 करोड़ रुपए आवंटित किए जाएंगे। अब हम बात करते हैं ग्यारहवीं घोषणा की। ग्यारहवीं घोषणा कौन सी हमारे पास? दबावग्रस्त क्षेत्र राहत प्रोत्साहन से संबंधित। अब देखिए कामत समिति, अगर कामत समिति आपको याद हो तो आरबीआई ने resolution framework for COVID 19 related stress, इसके अंतर्गत जरूरी वित्तीय मापदंडों के बारे में सुझाव देने के लिए कामत समिति का गठन किया था और इस समिति ने 26 सेक्टर के लिए सिफारिश की थी, जिसके लिए विशेष व्यवस्था को अपनाए जाने पर कामत समिति ने बल दिया था। तो अब कामत समिति की सिफारिशों के आधार पर 26 दबावग्रस्त क्षेत्र, जिसमें कि स्वास्थ्य क्षेत्र भी शामिल है, इनकी पहचान की गई है। अब यहां पर क्या है कि इन क्षेत्रों के लिए emergency credit line guarantee scheme 2.0 को प्रारंभ किया गया है। अब इसके अंतर्गत क्या प्रावधान है जरा वो देखिए। प्रावधान यहां पर यह है कि इनको जो ऋण दिया जाएगा तो मूलधन चुकाने का जो समय होगा वो कितना होगा, वो 5 वर्ष का होगा। जो कर्ज धारक कंपनियां होंगी उनको एक वर्ष तक 50 करोड़ रुपए से 500 करोड़ रुपए तक मॉरेटोरियम या ऋण स्थगन दिया जाएगा। यह योजना लागू रहेगी 31 मार्च 2021 तक। चलिए बढ़ते हैं 12वीं घोषणा पर। यह क्या है? प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव योजना। देखिए इसके अंतर्गत सरकार घरेलू विनिर्माण को बढ़ावा देने के लिए, जिसमें कि दूरसंचार, वाहन, औषधि समेत 10 क्षेत्रों के लिए 1.46 लाख करोड़ रुपए प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव की शुरुआत की है। अब यहां पर क्या है कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव इस स्कीम के अंतर्गत रोजगार और घरेलू विनिर्माण को बढ़ावा मिलेगा। अब देखिए अगर केवल मैं पीएलआई की बात करूं तो यह क्या होता है, तो ध्यान दीजिएगा कि इसके अंतर्गत विनिर्माण कंपनियों की जो लागत होती है, तो इस लागत का एक निश्चित प्रतिशत तक सरकार उनको प्रोत्साहन देती है। तो लाभ यह होता है कि जो वस्तु है उसका कारक मूल्य क्या होता है, वह कम हो जाता है। और जब कारक मूल्य कम होगा तो फिर उसका बाजार मूल्य भी कम होगा, और जब बाजार मूल्य कम होगा तो संबंधित वस्तु की मांग में वृद्धि होगी। तो अब देखिए कि सरकार ने यह जो घोषणा की है, घोषणा उस समय की है जबकि ज्यादातर जो संकेतक हैं, आर्थिक संकेतक हैं, उसमें सुधार के संकेत दिख रहे हैं। और सरकार ने घोषणा उस समय की है जबकि विश्लेषकों के द्वारा जो अनुमान लगाए जा रहे थे उसमें अब संशोधन दिख रहे हैं। वह कैसे कि आरबीआई का यह कहना है कि यदि आर्थिक सुधार इसी रूप में जारी रहता है तो भारतीय अर्थव्यवस्था थर्ड क्वार्टर में, मतलब तीसरी तिमाही में, या जो संकुचन चल रहा है भारतीय अर्थव्यवस्था में, उससे भारतीय अर्थव्यवस्था क्या हो जाएगी, बाहर हो जाएगी। वहीं मूडीज देखिए, मूडीज ने जो रेटिंग की थी भारत की पहले माइनस नाइन पॉइंट सिक्स, अब क्या कर रहा है वो माइनस एट पॉइंट नाइन, मतलब रेटिंग में सुधार दिख रहा है। और 2021-22 वित्तीय वर्ष के लिए वृद्धि दर का जो अनुमान पहले 8.1% था, वो अब कितना मूडीज कर रही है, 8.6%। अब यह सच है कि 2020-21 में अर्थव्यवस्था की गति धीमी रहेगी और अर्थव्यवस्था की इस धीमी गति को तेज करने के लिए अतिरिक्त नीतिगत सहायता की आवश्यकता होगी। इस दिशा में आत्मनिर्भर भारत कार्यक्रम 3.0 पैकेज एक महत्वपूर्ण कदम है। इस प्रकार हमने आत्मनिर्भर भारत पैकेज 3.0 पर विस्तार पूर्वक चर्चा की। इससे संबंधित यह प्रश्न प्रश्न है कि आत्मनिर्भर भारत 3.0 पर विस्तार पूर्वक चर्चा करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.